बच्चों को खूब पसंद होता है कैंडी खाना, जेली खाना। बिना पैसे खर्च किए घर में बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं natural fruit candy jelly. Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। बिना झंझट, बिना ईस्ट, बिना सोडा के आज हम बनाएँगे बच्चों की मनपसंद खट्टी मीठी कैंडी जेली। कैंडी बनाने के लिए मैंने लिए हैं तीन संतरा। संतरे का छिलका हम इस तरह से निकाल कर अलग कर लेंगे और संतरे का छिलका मैंने दो तरीके से निकाले हैं। ये छिलका हमारे बहुत काम आने वाला है। ऑरेंज पील पाउडर बनाने की रेसिपी मेरे चैनल पे है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है फ्रेंड्स तो देख सकते हैं। तो लीजिए, मैंने ऑरेंज का जूस निकाल लिया है और ऑरेंज की जो पील मैंने काट कर रखे हैं बारीक बारीक ना, इसे भी आप यूज़ कर सकते हैं कैंडी बनाने में। तो चलिए अब हम घर के ही चीज़ों से बनाते हैं खट्टी मीठी कैंडी। कैंडी बनाने के लिए मैंने लिया नॉन स्टिक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाल दिया है एक गिलास ऑरेंज जूस और इसमें डालेंगे एक कटोरी चीनी और इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जल्दी इसे घुल जाए चीनी। जितनी मीठी खट्टी आपको पसंद हो उसी हिसाब से आप चीनी ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर या फिर अरारोट, जो आपके पास हो घर में वही आप यूज़ कर सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे, मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें। मैंने अभी गैस पर नहीं चढ़ाई है कढ़ाई, पहले सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसको पकाएंगे। कॉर्नफ्लोर डालने के बाद बिल्कुल कलर इसका लाइट हो गया है, लग ही नहीं रहा है कि इसमें हमने जूस मिलाया है ऑरेंज का। अब इसको हम ऑरेंज कलर लाने के लिए थोड़ा सा इसमें हम फूड कलर डालेंगे, ऑरेंज फूड कलर। मेरे पास ड्राई वाला फूड कलर था तो मैंने इसे थोड़ा सा पानी में डालकर घोल लिया था। अब इसी को मैंने डाल दिया है ऑरेंज फूड कलर। अब देखिए कलर कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपको पसंद हो ऑरेंज कलर तो आप बिल्कुल डालिएगा, अगर नहीं पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन हम ORANGE CANDY बना रहे हैं तो थोड़ा सा कलरफुल रहेगा तो बहुत अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया है। अब मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं है। तो चलिए कढ़ाई मैंने गैस पर चढ़ा दी है गर्म होने के लिए। गैस का फ्लेम अभी हमने तेज़ रखी है, जैसे इसमें उबाल आएगा हम गैस का फ्लेम बिल्कुल कम कर देंगे। तो कंटिन्यूसली हमें चलाते हुए इसे पकाना है। अगर हम कंटिन्यू चलाते हुए नहीं पकाएंगे तो हमारी कैंडी जल सकती है, ख़राब हो सकती है, इसलिए इसे कंटिन्यू हमें चलाते हुए पकाना है, बिल्कुल छोड़ना नहीं है। और बहुत जल्दी से कैंडी बन के तैयार हो जाती है क्योंकि इसमें बहुत कम समय लगता है बनाने में। फटाफट से देखिए बिल्कुल गाढ़ी हो गई है, कितना सुंदर कलर आया है, बहुत प्यारा लग रहा है अभी इसे देखने में और खाने में एकदम चटपटा खट्टा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी या फिर मक्खन।
देसी घी या फिर मक्खन डालने से बहुत अच्छी शाइनिंग आ जाती है और कहीं चिपकती भी नहीं है, बहुत अच्छे से बन जाती है ये कैंडी और खाने में क्या लाजवाब इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। बनाते बनाते ही मैं तो चख ली हूँ, मुझसे रहा ही नहीं जा रहा, लग रहा है कि बस इसको मैं चम्मच से ही खाती जाऊँ इस तरह से। बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है, क्या ही आपको बताऊँ मैं। इसका टेस्ट तो मैं आप तक पहुँचा नहीं सकती हूँ, लेकिन जब आप बनाएँगे ना, खाएँगे तभी आपको पता चलेगा इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। वाह एकदम खट्टा मीठा इसका टेस्ट है, बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट है भाई। बस लग रहा है मैं इसको जल्दी से खा जाऊँ। अब ये सेट होने के लिए तैयार है, देख सकते हैं ना इस तरह से पैन छोड़ने लगा है। तो बस अब इसको हम ठंडा होने देते हैं। कैंडी सेट करने के लिए मैंने एक पॉली बैग लिया है। पॉली बैग में मैंने लगा लिए थे थोड़े से बटर और इसमें डाल दिया है मैंने कैंडी। कैंडी को हम इसी में सेट करेंगे क्योंकि हमें इसमें सेट करना ज़्यादा अच्छा लगता है और बहुत सुविधाजनक होता है सेट करना। आप चाहें तो किसी भी बर्तन में सेट कर सकते हैं इस कैंडी को। कैंडी को चौकोर शेप देने के लिए मैंने इस तरह से टैप टैप करके चौकोर बना लिया है। अब इसे सेट करने के लिए हमने रख दिया है। तो हम चारों तरफ़ से इस तरह से फोल्ड करके कैंडी को सेट करेंगे ताकि एकदम चौकोर शेप हमें कैंडी का मिल सके। चौकोर शेप में मैंने पॉली बैग को रैप किया है और इसे रख देंगे, एक घंटे के लिए सेट होने देंगे। एक घंटे के बाद मैंने रैप को खोल लिया। आप देख सकते हैं ना हमारी कैंडी कितने अच्छे से सेट हो गई है। अब इसको हम काट लेंगे। तो काटना है अपनी पसंद से, आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। तो मैंने छोटे छोटे इस तरह से चौकोर शेप में काटा है कैंडी को। मैंने छोटे छोटे क्यूब्स काटे हैं चौकोर साइज़ के। आप अपने पसंद से किसी भी शेप में इस कैंडी को काट सकते हैं। कैंडी काटने के बाद हमें इसको कोटिंग करनी है नारियल के बुरादे से। डेसिकेटेड नारियल के बुरादे से आप इसको कोटिंग कर देंगे तो बहुत अच्छी से आपकी कैंडी रहेगी, बिल्कुल भी इसमें चिपचिपापन नहीं रहेगा और बिल्कुल ख़राब नहीं होती है, बहुत अच्छी लगती है देखने में भी और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। तो मेरे पास तो कोकोनट नहीं था तो मैंने इसमें पिसी हुई चीनी से कोटिंग कर दी है, लेकिन पिसी हुई चीनी लगाने से थोड़ी देर बाद इसमें थोड़ी सी चिपचिपापन आ जाता है, इसलिए इसमें सिर्फ नारियल का बुरादा ही ज़्यादा अच्छा रहता है। जब भी आप बनाइए कैंडी जली तो आप कोकोनट से ज़रूर कोटिंग करके रखिएगा, बिल्कुल ख़राब नहीं होती है, खाने में भी टेस्टी लगती है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है कैंडी। तो फिर देर किस बात की, आप भी बनाइए और अपने बच्चों के साथ एंजॉय करिए कैंडी जेली। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए कैंडी जेली बनाने की तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर कर लीजिएगा अपने फ्रेंड्स को, फैमिली मेम्बर्स को। पहली बार चैनल पे हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, इससे मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.